आज हम बनाएंगे वेजिटेरियन अंडा करी है लो दोस्तों मैं हूँ नीना वेजिटेरियन फूड में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना पैन को मैंने चड़ा दिया है अब मैं यहां डाल रहे हूं दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ओयल आप जो भी कुकिंग ओयल खाते हो इसमें बना सकते हो अब इसमें डालेंगे एक टी स्पून जीरा और दो बड़े साइस के प्याज को मैंने ग्रेट कर लिया है अब इसे भी ह नहीं हो चुका है अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़े हैं त slide के घंल करते हुएं दो बड़े चम्मच वनिया पावडर। एक चमच पृण मिल्ची पावडर एक सोटा चमच न जीर तर बड़े 200 चमच कों चबसास अरि टीनिग मसाला चबह आदा चुटा चमच गाज और आठ से दस लॉंग डिया है यह भी हम डाल देंगे सारी चीजों को अच्छे से मिलाते हुए टमाटर गल्ले पर पका लेंगे जब तक मसाला पुन रहा है चलिए चलते हैं नेक्स पासेस पर दो टेबिल स्पून यहां पर मैंने पोस्ते दाने को भीवो दिया था इसे हम मिक्सर गेंडर जार में डाल देंगे भीगे हुए आठ से दस बादाम और थोड़े से काजू को भी हम डाल देंगे और अब इसमे आधा कप पानी और इन सारी चीजों को इसकर एक इसका पाइन केस्ट बना लेंगे पेस्ट बनकर तयार है अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे और टमाटा लगबक गल चुके हैं और मसारा भी लगबग भूनकर तयार है अब हम इसमें डालेंगे दो हरिमेच दस से बारा लशन की गळिया दो इंच अद्रक का टुकड़ा जिसे हम काट लेंगे इन सारी चीजों को मैं बाद में इसलिए डाल रहे हैं ताकि इसका फ्लेवर निकल कर आए बहुत जादा भूनने पर इसका प्लेवर दब जाता है पर आधा चोटा चम्मच कसूधी में थी है अब इन सारी चीजों को भी हम दो मिनट तक भूनेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे जब तक मसाला ठंडा हो रहा है कर लेते हैं आगे की तैयारी आधा कीलो पनीर को मैंने कपड़े में लपेट कर सिलके नीचे इसे दबा दिया था जिससे इसवा सारा पानी निकल गया है आप देख सकते हो यह बिल्कुल भी गीला नहीं है बिल्कुल ड्राइ हो चुका है अब इसे हम ग्रेट कर लेंगे अब डालेंगे चार से पांच चम्मर्स कॉन प्लार अब इसे मिलाते हुए इसका एक थोड़ा सा टाइप को बना लेंगे दो को एक प्लेट में निकाल लिया है अब इसे अच्छे से मसलते हुए चिकना करते हुए अब डालेंगे इसमें दो बड़े चमच मिल्क पाउदर इसे भी मिक्स करते हुए अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें डालेंगे स्वादा नुसार नमा और इसे भी अच्छी तरह से निक्स कर लेंगे अब इसमें से थोड़े से पार्ट को हम अलग कर देंगे डालेंगे थोड़ा सा फूट कलर और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे यहां पर मैंने यलो फूट कलर का इस्तेमाल किया है यलो वाले पार्ट से हम छोटे बॉल्स बना लेंगे और वाइट वाले पार्ट से हम थोड़े बड़े बॉल बना लेंगे जितने बॉल हम छोटे बनाएंगे उतने हम बड़े बॉल्स भी बना लेंगे यहाँ पर मैंने 5 यलो बॉल्स बना लिए हैं और 5 ही वाइट बॉल्स बना लिए हैं अब वाइट वले पाट के अंदर हम यलो वला पाट रखते इसको हम अंडे का शेप देंगे यह देखिए इसी तरह हम सभी बॉल्स को बना लेंगे यह देखिए सबी बॉल्स हमारे बनकर तयार है चलिए अब हम कर लेते हैं इन्हें प्राई पॉइल गरम हैं अब हम इन्हें एक एक करके पुलटे-पुलटे हुए प्राई कर लेंगे एक करी बनाते समय भी हम बॉल अंडों को प्राई करते हैं यहां पर हम कर रहे हैं वेच अंडों को प्राई वेच अंडे अच्छे से प्राई हो गए हैं अब हम इसे निकाल लेंगे मसाला ठंडा हो चुका है अब हम इसे भी मिक्सर गरंडर जार में डालका पीस लेंगे पेस्ट बनकर तयार है चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ अब डालेंगे थोड़ा सा बटर और इसे मिल्ट होने देंगे बटर मिल्ट हो चुका है अब डालेंगे यहां पर एक छोटा चमच काश्मीरी लाज मिर्ज का पाउडर और जो हमने मसालो का पेस्ट बनाया था इसे भी डाल देंगे सारी चीजों को हम चलाते हुए दो मिनट तक भूनेंगे अब हम इसमें डालेंगे जो हमने काजू बादाम और पोस्टे का पेस्ट बनाया था इसे भी चलाते हुए दो से पीर मिनट तक दिनी दिनी आज पर भून लेंगे अब दालेंगे अब दालेंगे इसमें लगबर आधा से पॉना कप पानी ग्रेवी आपको जितनी गाड़ी रखनी हुए पानी की मात्रा को उसी हिसाब से घटा बढ़ा सकती है यहां पर मुझे पानी थोड़ा कम लग रहा है मैं तक्रीबन चथाई कप पानी और डालेंगे अब इसे कवर करके बॉइल आने तक पका लेंगे प्लेम को रखेंगे मीडियम ग्रेवी लगबर बलकर तयार है अब इसमें मैं डाल रही हूं आधा टेबिल स्पून शुगर पाउडर जो हमारी ग्रेवी को एक खलकी सी मिठास देगा पाइनली हमारी ग्रेवी बनकर तयार है चलिए अब कर लेते हैं इसकी प्रेटिंग हमने जो एक प्राई किये थे अब हम उन्हें बीच से कट कर लेंगे देखिए बिल्कुल लग रही है न अंडे चलिए अब करती हैं इसकी प्लेटिंग प्लेट में ग्रेवी को डाल रेंगे अब इसके ऊपर हम रखेंगे वेच अंडों को थोड़ा सा डालेंगे धनिया पत्ता और फिर हम उपर से डार देंगे इसमें ग्रेवी बीजे बनकर तयार है हमारी वेच एक करी रुमाली रोटी और राइस के साथ आप इसका आनंद ले सकते हैं जब तक आप इसका आनंद लेंगे तब तक मैं दूसरी रिस्पे के साथ हाजिर होती हैं बाई बाई